दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है इन्फिनिक्स ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ देख सकते हैं इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग है। मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है Infinix Hot 12 Pro। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Infinix Hot 12 Pro। और दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा इस डिवाइस का FRP bypass करने का तरीका, यानी कि इस डिवाइस का जीमेल आईडी लॉक रिमूव करने का सबसे लेटेस्ट तरीका। एक चीज ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस ट्रिक से आप इन्फिनिक्स के एक्स वाई जेड सारे मोबाइल का FRP bypass कर सकते हैं, चाहे उसका सॉफ्टवेयर Android 11, 12 या 13 से अप टू डेट हो। एक चीज और ध्यान दीजिए दोस्तों, अभी जो लेटेस्ट सिक्योरिटी आई है उसमें FRP bypass करने में आपको बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि एक्स शेयर से आप एप्लीकेशन शेयर करते हैं तो एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रहा है। ओके, अगर आप एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं तो एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, ना तो एप्लीकेशन डिसेबल हो रहा है, ना तो फोर्स स्टॉप हो रहा है। तो इन सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आपको इस video में बताऊंगा। फिलहाल चलिए जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Infinix Hot 12 Pro, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि जीमेल आईडी लॉक है। कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। नीचे की तरफ नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो हमें करना क्या होगा, डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहां पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट कर दिया। कुछ सेकंड वेट करिए, ये आगे प्रोसेस करेगा। ओके, अब यहां से आप नेक्स्ट करिए, छोटा सा बॉक्स है, इस बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद नेक्स्ट करिए। अब यहां दोस्तों कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Infinix Hot 12 Pro, ये पूरी तरह से FRP lock है। और ये देखिए, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है। यहां पे डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा। तो दोस्तों ये जो पिन है, पिन हमें नहीं पता है। ध्यान दीजिए, पिन की जगह पे पैटर्न या पासवर्ड का भी ऑप्शन हो सकता है। चूंकि पिन का ऑप्शन है और पिन हमें नहीं पता है, तो second option use my Google account instead, मैं इस पे क्लिक करता हूं। और अब देखिएगा यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। तो अब तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी FRP lock है, क्योंकि डिवाइस का FRP bypass करने के लिए हमें इसी डिवाइस का जीमेल आईडी यहां पे वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। तो अब देखिए कैसे इसका FRP bypass करेंगे। सबसे पहले आपको यहां से बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। ये देखिए यहां पे हमने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। आपको सिंपल करना क्या है दोस्तों, इस नेटवर्क पे क्लिक करना है, नीचे की तरफ दिखेगा शेयर, शेयर पे क्लिक करिए। उसके बाद नियर बाई का ऑप्शन आएगा, नियर बाई पे क्लिक करिए। ओके, यहां से आपको सिंपल टर्न ऑन पे क्लिक करना है। नीड हेल्प शेयरिंग का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पे क्लिक करें। कुछ सेकंड वेट करेंगे दोस्तों तो यहां पे शेयर का ऑप्शन दिखेगा, यहां पे कुछ सेकंड वेट करना है। ये देखिए शेयर का ऑप्शन दिखा, आप सिंपल शेयर पे क्लिक करें। शेयर पे क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे शेयर के ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। ठीक है, आपको करना क्या है दोस्तों, यहां पे देखिए X share mini data free है, आप सिंपल इस पे क्लिक करें। ओके, तो यहां पे एक्स शेयर मिनी आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहां से आप सिंपल अलाउ कर दें, सारे परमिशंस जो भी आएंगे सारे परमिशंस को आपको अलाउ करना है। ये देखिए एक्स शेयर मिनी यहां पे ओपन हो गया। अब दोस्तों इस डिवाइस को मैं साइड में रख लेता हूं। ठीक है, और अब दोस्तों आपके पास होना चाहिए कोई अनदर एंड्रॉयड डिवाइस, तो किसी भी ब्रांड की एक दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस आप ले लें। तो यहां पे देखिए दोस्तों मैंने एक दूसरी डिवाइस ले ली है। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा इस डिवाइस में आपको करना क्या है।
ये जो एक्स शेयर मिनी है ना, सेम एप्लीकेशन आपको इस डिवाइस में इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो इसके लिए मैं सिंपल प्ले स्टोर ओपन करूंगा। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहां सर्च पे क्लिक करेंगे। यहां पे हम सिंपल टाइप कर देंगे दोस्तों एक्स शेयर और यहां से सर्च करेंगे। ओके, ये रहा एक्स शेयर, मैं सिंपल इसे इंस्टॉल कर लूंगा। ओके, अब देखिए दोस्तों, अब आपको करना क्या है दोस्तों, इस डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन करना है, ठीक है। तो यहां से मैं सिंपल क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूं। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद दोस्तों यहां एड्रेस बॉक्स पे आप क्लिक करें। यहां पे आपको सिंपल टाइप करना है एड रोम, डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं। एड रोम टाइप करने के बाद एंटर करें। ओके, ऐसा करेंगे तो यहाँ पे एक वेबसाइट दिखेगी बाईपास गूगल अकाउंट 2023, आप इस पे क्लिक करें तो एड रोम की मेन वेबसाइट आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगी। ओके, अब देखिए दोस्तों, यहां से आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करने हैं, ठीक है। तो वो दो एप्लीकेशन कौन से हैं दोस्तों, पहला नंबर का एप्लीकेशन है Android 8 9 10 GAM, ठीक है। आप सिंपल इस पे क्लिक करें, एडवर्टाइज आ गया, बैक आ जाएं। फिर से आप इस एप्लीकेशन पे क्लिक करें तो ये एप्लीकेशन सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। सेकेंडरी एप्लीकेशन है दोस्तों F R P bypass dot A P K, आप इस पर क्लिक करें तो FRP bypass भी आपके डिवाइस में डाउनलोड हो जाएगा। आप ऊपर की तरफ थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करें, उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करें तो ये देखिए दोनों एप्लीकेशन सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुके हैं। ओके, अब आपको करना क्या, एक्स शेयर एप्लीकेशन ओपन करना है, ठीक है। तो यहां मैं देख लेता हूं, ये रहा एक्स शेयर जो कि इंस्टॉल हो चुका है। मैं सिंपल इसे ओपन कर लूंगा। ओके, ओपन करने के बाद आप एग्री करें। यहां से जो भी परमिशंस है सारे परमिशंस को आपको अलाउ करना है। उसके बाद ग्रांट परमिशन, आप इस पर क्लिक करें, ये ऑफ है इसे ऑन करें, उसके बाद बैक आए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जो दो एप्लीकेशन आपने इसमें डाउनलोड किया था वो एप्लीकेशन इस डिवाइस में सेंड करना है, ठीक है। तो आपको सेंड करना है तो आप सेंड पे क्लिक नहीं करेंगे, रिसीव पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहां से मैं रिसीव पे क्लिक करता हूं, ये सारे परमिशंस आ गए। सारे परमिशंस को बारी बारी आप अलाउ कर लें, अगर परमिशन ऑफ है तो उसे ऑन करें। ओके, तो यहां से मैं सारे परमिशंस को अलाउ कर लेता हूं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सारे परमिशंस को आपको सिंपल अलाउ करना है, ठीक है। यहां से हॉटस्पॉट ऑन है, मैं इसे ऑफ करूंगा। ओके, तो बहुत ध्यान से सारे परमिशंस को आप अलाउ करिए, ठीक है। अलाउ किया, अब देखिएगा यहाँ पे स्कैनर आ जाएगा। ये देखिए स्कैनर आ गया। इस क्यूआर कोड को आप सिंपल स्कैन कर लें। तो यहां से मैंने इसे स्कैन किया, स्कैन करेंगे तो दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। ये देखिए कनेक्ट हो गई। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा, यहां पे भी देख सकते हैं दोस्तों रिसीव सेंड, यहां पे भी देख सकते हैं रिसीव सेंड। हमें करना क्या है, जो दो एप्लीकेशन डाउनलोड किया था इस डिवाइस में सेंड करना है, तो हम सिंपल यहां सेंड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद सेंड मोर का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे, ए पी के एस इस पे क्लिक करेंगे। दोनों एप्लीकेशन देखिए यहाँ पे शो कर रहे हैं, F R P bypass Android 8 9 10, दोनों को आपको सिंपल चेक करना है, उसके बाद सेंड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ये देखिए सेंड हो गया, इस डिवाइस में सेंड हो गया। यहाँ पे आप सिंपल रिसीव पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए दोनों एप्लीकेशन इस डिवाइस में सेंड हो चुके हैं और ये देखिए इंस्टॉल भी हो चुके हैं। ओके, तो अब दोस्तों ये जो डिवाइस है ना, इसका वर्क पूरी तरह से फिनिश हो गया। तो अब इस डिवाइस को मैं साइड में रख लेता हूं। अब यहां पे ध्यान दीजिए इस डिवाइस में आपको करना क्या है। आपने सिंपली दोस्तों एक्स शेयर का यूज करके दोनों एप्लीकेशन को इसमें सेंड किया जो कि ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो गया, ठीक है। आपको करना क्या है दोस्तों, FRP bypass जो एप्लीकेशन है उसे ओपन करना है। तो आप यहां से इसे ओपन करिए। ओपन करेंगे तो ये इंटरफेस शो करेगा। ऊपर की तरफ थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ब्राउज साइन इन पे क्लिक करिए। यहां से आपको ओके कर देना है, ठीक है। अभी देखिएगा यहां पे गूगल साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए गूगल साइन इन का ऑप्शन आ गया।
तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास होना चाहिए वर्किंग google account, ठीक है। और वो google account यानी कि जीमेल आईडी आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ और अपनी जीमेल आईडी यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। ओके, मैंने अपनी जीमेल आईडी यहाँ पे ऐड कर ली। अब मैं यहाँ से करूंगा नेक्स्ट। अब ये इसका पासवर्ड मांगेगा तो पासवर्ड हमें एंटर करना है, एंटर योर पासवर्ड। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। ओके, पासवर्ड मैंने एंटर किया। अब यहां से करेंगे नेक्स्ट। अब कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, होगा क्या कि ये जो जीमेल आईडी हमने इसमें ऐड की है सक्सेसफुली इस डिवाइस में साइन इन हो जाएगी। अब देखिए साइन इन हो गई, ठीक है। जैसे ही साइन इन होगी ये ऑटोमेटिक बैक आ जाएगा, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब यहां से आपको बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, ठीक है, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। तो यहां से हम बैक चलते हैं कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो ये देखिए यहां पे हम आ गए कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे। अब आपको करना क्या है, ये जो वाईफाई कनेक्शन है इसे डिस्कनेक्ट कर देना है। तो डिस्कनेक्ट करने के लिए सिंपल आप यहाँ पे टैप करके रखें, यहाँ पे देखिएगा फॉरगेट, आप सिंपल फॉरगेट पे क्लिक करें। ये देखिए वाईफाई कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो गया। ओके, अब आपको यहां से बैक चले जाना है होम स्क्रीन पे। तो यहां से आप बैक जाइए होम स्क्रीन पे, ठीक है। होम स्क्रीन पे हम आ गए। अब दोस्तों आपको सेटअप करना है और डिवाइस को फिर से वाईफाई से कनेक्ट करना है। तो यहां से हम सिंपल नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, यहां से स्किप करेंगे। डिवाइस का वाईफाई हमने डिस्कनेक्ट किया था, हम फिर से क्या करेंगे, डिवाइस को वाईफाई से यहां पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहां से मैं डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूं। ओके, डिवाइस कनेक्ट हो गई। कुछ सेकंड वेट करेंगे यहां पे। ओके, अब यहां से आप नेक्स्ट करिए, ये छोटा सा बॉक्स है, बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद यहां से नेक्स्ट करिए। ओके, अभी देखिएगा यहाँ पे डोंट कॉपी का ऑप्शन आएगा, ये आ गया डोंट कॉपी, आप डोंट कॉपी पे क्लिक करिए और ये देखिए दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं अकाउंट एडेड, जो जीमेल आईडी हमने इस डिवाइस में ऐड की थी सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो गई। ओके, अब आपको सिर्फ सेटअप करना है, आपके डिवाइस का FRP यानी कि जीमेल आईडी लॉक पूरी तरह से रिमूव हो चुका है, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आपको कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे ही दोस्तों सेटअप कंप्लीट करेंगे दोस्तों तो यहाँ ऊपर की तरफ देख सकते हैं छोटा सा जो लॉकर है ये लॉकर हट जाएगा, ठीक है। तो यहां से इस ऑप्शन को आप स्किप करिए, स्किप करिए, ओके, नो थैंक्स पे क्लिक करिए। वीडियो के सारे स्टेप्स को ध्यान से फॉलो करिए। आप इन्फिनिक्स की कोई भी मोबाइल यूज कर रहे हैं, चाहे उसका सॉफ्टवेयर Android 11, 12 या 13 से अप टू डेट हो, बिल्कुल इसी तरीका से एक्स वाई जेड सारे इन्फिनिक्स मोबाइल का FRP bypass होगा। इस video में दोस्तों मैंने आपको बता दिया Infinix Hot 12 Pro का FRP bypass करने का सबसे लेटेस्ट तरीका। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा। और ये देखिए दोस्तों कंप्लीट सेटअप करके मैंने आपको दिखा दिया। फाइनली हमारे डिवाइस Infinix Hot 12 Pro का FRP यानी कि जीमेल आईडी लॉक पूरी तरह से bypass हो गया और डिवाइस हमारी कंप्लीटली अनलॉक हो गई। एक चीज और दोस्तों, आपने इसमें दो एप्लीकेशन इंस्टॉल किए थे, उन दोनों एप्लीकेशन को बारी-बारी इंस्टॉल कर देना है, ठीक है। तो अभी आप आएंगे दोस्तों डिवाइस की सेटिंग में, उसके बाद ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे, ऐप लिस्ट पे क्लिक करेंगे। यहां पे आपने FRP bypass और एंड्रॉयड 8 9 10 इंस्टॉल किया था, उसे अनइंस्टॉल करना है। FRP bypass पे क्लिक करिए, यहां से इसे सिंपल अनइंस्टॉल कर दीजिए। ओके।
Android 8 9 10 का मतलब ये हुआ कि गूगल अकाउंट मैनेजर, आप इस पर क्लिक करें, उसे आप सिंपल यहां से सॉरी यहां से आप सिंपल इसे अनइंस्टॉल कर दें। ओके, ये भी अनइंस्टॉल हो गया। अब सेटिंग में चल के मैं आपको अकाउंट दिखा देता हूं दोस्तों, जो अकाउंट इसमें मैंने ऐड किया था। यहां पासवर्ड एंड अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ये देखिए ये अकाउंट हमने इसमें ऐड किया था जो कि सक्सेसफुली यहां पे ऐड हो चुका है। आप चाहें तो इस पे क्लिक करके यहां से इसे रिमूव भी कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था Infinix Hot 12 Pro का FRP bypass करने का, यानी कि डिवाइस का जीमेल आईडी लॉक रिमूव करने का। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। और दोस्तों अगर आपको डिवाइस परचेज करनी हो Infinix Hot 12 Pro, तो इसके सारे कलर सारे वेरिएंट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.